हे गाइस, देखो आज मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे एक केवल फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का स्टॉक, केवल फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का स्टॉक जिसने compounding करके दिखाया है, जो कि लगभग सेम पीरियड में जो सिंपल इंटरेस्ट वाले हैं उनको दिया लगभग सिक्सटी परसेंट का प्रॉफिट, और जिन्होंने compounding के लिए पैसा लगाया था, मतलब compounding के मतलब मैं आपको बताऊंगा, उनको मिला है लगभग थ्री थाउजेंड परसेंट का रिटर्न। अब आप सोच लो आपको क्या चाहिए, सिक्सटी, सिक्सटी परसेंट का रिटर्न चाहिए या थ्री थाउजेंड परसेंट का रिटर्न चाहिए सेम टाइम में। मतलब अभी के वक्त में अगर हम देखें तो अभी लगभग पिछले एक साल में अगर हम देखें तो सेम वक्त में किसको कितना रिटर्न मिला। उससे पहले सिंपल और कंपाउंड इंटरेस्ट को समझना जरूरी है। देखो आज मैं आपको हो सकता है कुछ नया दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, तो हो सकता है कि थंबनेल में कुछ लिखा गया हो, कुछ मिस्टेक हो जाए। क्यों? क्योंकि मुझे समझ में नहीं आया किस तरीके से इसको प्रेजेंट करके आपको बताऊँ, लेकिन फिर भी कोशिश कर रहा हूँ मैं आपको यहाँ पर। तो जैसे कि यहाँ पर देखेंगे जेबी केमिकल, सही है, ये केमिकल भी है, फार्मास्यूटिकल भी है, दोनों तरीके से काम करती है कंपनी। बहुत अच्छी और ब्यूटीफुल मैनर में कंपनी काम करती है, क्योंकि इसका जो मैनेजमेंट है ना बहुत अच्छा। अगर हम देखेंगे तो देखो इसने लंबे समय में आज तक कितना रिटर्न दिया, तो लगभग इस कंपनी ने सेवन थाउजेंड परसेंट तक का इसने रिटर्न निकाल के दिया। पक्का बात है भाई, सेवन थाउजेंड परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया है यहाँ पर। अब देखेंगे यहाँ पर हमने क्या सेट किया, देखो 1999 से लगभग 2020 तक दिसंबर, देखो मतलब 2020 खत्म हो गया, सही है। तो 2020 के दिसंबर भी अगर हम सेट करते हैं तो इस कंपनी ने कितना रिटर्न निकाल के दिया, लगभग 4000 के आसपास, ओनली 4000। समझो मैंने क्या दिखाया आपको, टोटल 7000 परसेंट का रिटर्न दिखाया ना मैंने आपको, दिखाया ना अभी, अभी फिर से मैं आपको दिखा दूंगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। 7000 परसेंट का रिटर्न देखो, फिर से दोबारा देख लो, सेवन थाउजेंड परसेंट का रिटर्न है लमसम। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो लगभग ये अगर देखोगे तो अगर मैंने यहाँ पर देख, नवंबर या दिसंबर को यहाँ पर मैंने सेट किया केवल एक दो महीने का डिफरेंस है, तो ये कितने में आ जाता है, तो फोर थाउजेंड परसेंट पे ये आ जाता है। सोचो मतलब दो तीन हज़ार परसेंट का रिटर्न गया कैसे भाई। मतलब ये होता है कि टू थाउजेंड ट्वेंटी है अभी और टू थाउजेंड ट्वेंटी वन अभी चल ही रहा है, तो मतलब हम बोल सकते हैं ना केवल एक साल में इस कंपनी ने लगभग तीन हज़ार परसेंट का रिटर्न देने की कोशिश की। लेकिन समझने की कोशिश करेंगे, अब एक साल का चार्ट निकालते हैं। यहाँ पर देखो एक साल में अगर हम देखेंगे यहाँ पर तो हमें कहाँ से देखना था, नवंबर से देखना था या तो फिर दिसंबर से देखना था। तो नवंबर से अगर हम देखने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पर इस कंपनी ने कितना रिटर्न निकाल के दिया, केवल सिक्सटी परसेंट, केवल सिक्सटी परसेंट। लेकिन वहाँ तो टोटल दिखा रहा है सेवन, सेवन थाउजेंड के आसपास। तो ये क्या होता है समझने की कोशिश करेंगे, जिसने अभी खरीदा है इसके पीरियड से खरीदा ना तो उनका पैसा compounding नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि इसने अभी केवल खरीदा ही है, और जिसने लंबे समय से ये स्टॉक को होल्ड किया ना उनको compounding देखने को मिला। समझ में आया? तो इसीलिए वॉरेन बफेट बोलते हैं कि किसी भी स्टॉक को अगर आप पैसा लगाते हो तो आप लंबे समय के लिए लगाओ, लॉन्ग टर्म के लिए लगाओ। तो यहाँ पर मैं आपको एक लेसन देना चाहता हूँ, कभी भी किसी स्टॉक को अगर आप चूज करो ना तो अच्छे स्टॉक्स में लंबे समय के लिए पैसा लगाओ। अगर आप करोड़पति बनना चाहते हो, ये पॉसिबल है, स्टॉक मार्केट में करोड़पति बनना पॉसिबल है, लेकिन उसके लिए उतना आपको पेशेंस भी लगाना पड़ेगा। सोचो किसी स्टॉक्स में अगर आपने मान लेते हैं कि 10 साल के लिए पैसा लगा दिया, लेकिन 10 साल के बाद जो आपके पोर्टफोलियो में जो मूवमेंट देखने को मिलेगा ना, वॉलेटिलिटी देखने को मिलेगा ना, वो लगभग लाखों और करोड़ में होंगे। याद रखिएगा, वो लाखों में वो वॉलेटिलिटी आपको देखने को मिलेगा, अप डाउन डेली दो लाख पाँच लाख का अप हो देखने को मिलेगा, डाउन देखने को मिलेगा, फाइनली आप बहुत मोटा पैसा बना लोगे। तो इस तरीके से अच्छे स्टॉक्स में आपको पैसा लगाना चाहिए। यहाँ पर आप सोच लो कि आपको थ्री थाउजेंड परसेंट का रिटर्न चाहिए था या फिर सिक्सटी परसेंट का रिटर्न, सभी को भाई अच्छा खासा रिटर्न चाहिए था थ्री थाउजेंड का, लेकिन देखो केवल छः या मान लेते केवल एक साल में थ्री थाउजेंड परसेंट का रिटर्न कितना अच्छा, और अभी ये स्टॉक देगा ही, अभी अच्छा खासा रिजल्ट देगा यहाँ पर। तो मैं आपको बोलूँगा चार से पाँच ऐसे स्टॉक अपने हिसाब से आप चूज कर लो, चूज कर लो और उसके बाद अच्छे स्टॉक में पैसा लगाओ लंबे समय के लिए। याद रखिएगा भाई, देखो इंसान के पास सभी कुछ है लेकिन टाइम नहीं है, टाइम जा रहा। आज के डेट में भी पैसा लगा दो, आने वाले दस सालों में अच्छे स्टॉक्स आपको बड़ा मुनाफा दे देंगे। मेरे हिसाब से मैं आपको बोलूँगा बजाज फिनसर्व रहेगा, जेबी केमिकल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर, और एक जो है ब्लैक रोज इंडस्ट्री, वो छोटी कंपनी है, और दीपक नाइट्रेट है वो कंपनी, डिक्सन टेक्नोलॉजी है। ये चार पांच कंपनी मैं आपको बोलूँगा पकड़ के रखो तो आने वाले दस से बीस सालों में आपको काफ़ी बड़ा रिटर्न निकाल के देंगे। compounding हम्म? कम से कम तो आपको एवरेज compounding मिलना चाहिए ट्वेंटी परसेंट का। याद रखिए, अब बोलेगा भाई ट्वेंटी परसेंट तो कहीं पर भी देखने को मिल जाता है, भाई ये ट्वेंटी परसेंट एवरेज है बीस सालों का। वॉरेन बफेट दुनिया के सबसे बड़े जादूगर ने केवल ट्वेंटी टू या ट्वेंटी थ्री परसेंट का ही compounding लिया था, और तुम लोग बेटा पचास परसेंट, हाँ मतलब लग रहा है कि तुम भगवान से भी बड़े हो नहीं, ऐसा समझ रहे हो ना भाई। अगर आपको चाहिए पचास परसेंट का compounding और भगवान ने भी ऐसा नहीं कर दिखाया, तब तो फिर मुझे लग रहा है कि ज़्यादा हो गया भाई, ओवर हो गया, सही है। आप बोलोगे कि नहीं भाई बहुत सारे कंपनी तो दे रहे हैं पचास परसेंट का, बजाज भी दे रहा है, तो भाई बीस साल का एवरेज, एवरेज समझा करो, एवरेज आपको बताया जा रहा, ठीक है। तो थोड़े अच्छे तरीके से काम करेंगे यहाँ पर। तो ये मैंने आपको एक छोटा सा लॉजिक लगा, मुझे लगता है कि बहुत सारे लोगों को वीडियो खराब लगा होगा तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, मैं कुछ नया करने की कोशिश किया, तो आप वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हो, हालांकि लाइक करने तो नहीं बोलता मैं, कभी भी नहीं बोलूँगा। और मैंने आपको पांच स्टॉक के नाम बताए भी हैं जो कि अच्छे हैं। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, अपना demat account वगैरह ओपन करना चाहते हो तो angel broking में ओपन कर सकते हो। नंबर वन स्टॉक ब्रोकरेज आपको देखने को मिल रहा है। मेरे हिसाब से आपको demat account वहाँ ओपन करना चाहिए जहाँ पर आपको सेफ्टी वगैरह देखने को मिले, जैसे कि N S C, B S C, mutual fund, सभी कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिलता है एंजल में। और लगभग जो चार्जेस वगैरह होता है यहाँ पर देख सकते हैं, demat account free, delivery charges free, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंटरडे में, जो हर जगह देखने को मिलता है। देखो बहुत सारे लोग परेशान होते हैं, भाई demat account तो खोल लिया, अब आगे क्या करें, उनको ये नहीं पता पता कौन सी कंपनी अच्छी है कौन सी कंपनी बुरी है। तो उनको बताया जाता है ये लॉन्ग टर्म के लिए, ये शॉर्ट टर्म के लिए, ये ब्लू चिप कंपनी है, ये निफ्टी फिफ्टी कंपनी है, ये फ्यूचर ऑप्शन के लिए, इनको बताया जाता है कैटेगरी। तो लोग समझ पाते हैं कि हाँ मैं अपने पैसे को कहाँ डालूँ, लोग समझ जाते हैं। इस तरीके से बेसिक नॉलेज और हेल्प दिया जाता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके अपने मिनटों में अपना demat account ओपन कर सकते हैं।